हेलो एवरिवन सभी को नमस्कार मैं अधियर दिक्षित आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं इस सेशन में हम पर्सेंटेज का से प्रेक्टिस सेशन नंबर टू करेंगे जिसमें हम लेटेस्ट बड़िया सवाल डिसकस कर रहे होंगे यह हमारा कौन सा बैच चल रहा है लक्षबैच चल रहा है यूट्यूब पर इसकी क्लास आपको मंडे वेड्नस दे फ्राइडे को मिलेंगे आई होप आप सभी को यह याद है लास का जो टाइमिंग हम रखेंगे डैट विल बी 10 एम ठीक है अब यह क्लास आपको लाइव भी मिल सकते है रि लो भी हम यहां डिसकस कर रहे होंगे वह आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तर्फॉज़ आप सब सब सर्च कर सकते हैं दिख्षिसर हमने हर चीज का नाम चाहे वो टेलीग्राम चैनल हो चाहे अपनी पढ़ाई से लेटेट, इंपोर्टेंट है, पढ़ाई से लेटेट, तो आप जो है, मेरे साथ जूम मीटिंग पर जुड़ सकते हो, यह हम संडे, एवरी संडे को रखने की कोशिश करेंगे, otherwise हर दो हफते में at least एक संडे को तो हम करेंगे ही करेंगे, अभी जो है वो 14 अगस पर स्टार्टिंग में दिखेगा, वहाँ पर आपको जूम मीटिंग का लिंक दिख जाया करा करेगा, बस क्लिक हीर कर लेंगे, गिवन डेट और टाइम पर, ठीक है, तो यह एक छोटा सा इनिशेटिव हमने लेने की कोशिश करेंगे, आगे बात करें हमारे पेड़ कोर्स एक टॉपिक जो है, धीरे-धीरे करके अपडेट होगा, अभी लेकिन हमारा परसेंटेज अपडेट हो चुका है, लेकिन अपलोड नहीं हुआ है, अपलोड ना होने का कारण सिर्फ इतना है कि हम एप में कुछ चेंजिस करवा रहे हैं, तो वो मैक्सिम से मैक्सिम में है, अगर आपको time limit बताओं, तो वो एक हफते में हो जाएगा, फिर आप जो है, उस दोरान आप course को देख सकते हैं, purchase भी अभी कर सकते हैं, तो आप जो पुराने lecture से हैं, आप उनको भी definitely देख पाएंगा, अगर आपका exam जल्दी है, आपको जल्दी syllabus करना है, तो आप update होने की wait न करिए, आप पढ़ने लगिए, ठीक है, जो हमारा content आपको app पर मिलने वाले वो relevant भी होगा, updated भी होता जाएगा, साथी साथ important old सवाल भी उसके अंदर रहेंगे, यानि पुराने जो बड़िया सवाल previous years में आये हैं, उनको भी रखेंगे, साथी साथ paper topic या paper chapter का concept भी हमने app पर रखा है, तो आपको एक ये दो topic ही देखने हैं कि कैसा पढ़ाया गया, तो आप देख सकते हैं, content पर हमने बहुत महनत करिये, साथी साथ ये feature बहुत अच्छा है, that is one day free trial, आपको app पर आके पूरा course आप देख सकते हो, आपको single rupee pay करने की ज़रूत नहीं, तो मैं करें, फिर विश्वास करें, बड़ी बड़ी बाते में सीधे नहीं कह सकता कि भाई तुमने course भड़ी खरीद लिया, तो आपके कंदे पर तीन star पके है, आप पहले राम से course देखो, फिर decide करिए, ठीक है, चलिए, तो percentage का हम practice session number to start करते हैं, पहला सवाल ये रहा आपके सामन को try करिए, stop watch आपके सामने रहेगी, और देखिए, जो भी हमने percentage discuss किया था इस लक्ष बैच में, ठीक है, देखिए, क्या कोई भी सवाल जो previous कुछ years में आया हुआ है, कुछ आपको अलग से दिख रहा है, I hope discuss कर सकते हैं, sufficient time है, देखिए, question कह रहा है, the price of a commodity increases by 28%, however the expenditure on it increases by 12%, what is the percentage increase or decrease in its consumption, तो price into consumption, बराबर होता है expenditure, तो सवाल में उसने हमें change किस पर दिया है, उसके price में, तो price 28% बढ़ गया है, और हमारा expenditure है, वो बढ़ गया है, 12%, पूछा consumption पर change बताओ, तो ऐसे सवाल को हम direct करते थे कैसे, कि 100 से price 128 हो गया, और consumption जो है वो 100 से 112 हो गया, तो पूछा है, तो कम करना है, या increase करना है, तो आपने कहा कि हमें decrease करना है, कम करना है, कितना कम करना है, 16, तो 16 की कमी कितने पर 128 पर, तो 100 पर कितनी, that is percentage change, 16,8,128 यानि 1 by 8 in 2 में 100 इज़ावर आंसर अब बता भी 1 by 8 कितना होता है साड़े बारा तो साड़े बारा परशंट आप देखते हैं इस पे टिक कर सकते हो क्या मैंने आपको नहीं बताया है increase, decrease होगा अधिकतर वो गलत आंसर जो एक्जाम ने रहे ठीक है, next question CHSL 2020 का एक बात और आपको दिमाग से निकालनी है क्या एक्जाम के नाम से decide नहीं करना है कि उसका लेवल अच्छा होगा या बुरा होगा, ठीक है अच्छा सवाल है ये केवल calculation डाल रहा है आज कल एक्जाम ने देखो correct to two decimal places तो बस calculation है चले बड़ी, discuss करें देखिए, कईयों का अंसर अभी नहीं आया होगा कोई tension वाली बात नहीं है आप सवाल को try करें वीडियो को pause करके, ठीक है क्योंकि सवालों के साथ जब तक आप लड़ाई नहीं करेंगे fight नहीं करेंगे, तब तक कोई फायदा नहीं है देखे, दिखाये सवाल आने की probability कम है हलका सा बस language में change करना है और काफी सारे students उसमें बस जाते हैं अगर हम इस सवाल को देखें, सवाल बहुत आसान है लेकिन बस जैसे जैसे कह रहा है न, वैसे करते हुए चलना है जैसे, the income of A is 40% less than that of B if A gets 25% rise in his income and B gets 40% rise in his income then the percentage increase correct to two decimal places अब correct to two decimal places, मतला examiner चार है कि मैं थोड़ी सी calculation करूँ यही छोटे छोटे चेंज है, calculation में वो फसाता है और language में ठीक है, आपको कहीं नहीं फसना है छोटी छोटी सी calculation है in the combined incomes of A and B will be अब देखो, पहला तरीका अब पहला तरीका का मतल़ा दूसरा भी होगा तो sir, कौन सा बेस्ट तरीका है तो मेरे भाई, बेस्ट तरीका नाम की कोई चीज नहीं होती है अब मैं इस सवाल पर समय दूँंगा तो मैं कहूंगा अब यह वाला तरीका बेस्ट है यानी B की income अगर 5 है तो A की 2 कम यानी की 3 हो गई ठीक है अब हमने बात करिये या नहीं करिये कि जब मुझे इसका भी percentage निकालना है क्योंकि A की salary कितनी बढ़ी है 25% बढ़ी है तो अगर मुझे इसका भी कुछ percentage निकालना है तो मुझे इसे 100 का multiple रखना चाहिए उससे क्या होगा क्योंकि 100 का X percent X ही रहता है इसलिए आप अपने मन से यहाँ 2-0 लगा दो क्योंकि यह 3 और 5 के ratio में है तो यहाँ पर भी वही change करना पड़ेगा ratio का सबसे पहला rule है हम ने next topic में discuss भी क्या है ratio अगर आपने recording नहीं देखी है अगर आपने पूरा content नहीं देखा है ratio का तो आप देख लो लेक्ष बैच में आपको मिल जाएगा ठीक है तो दोना तरफ change कर दिया अब इसको कितने percent बढ़ा है 25 परसेंट 25 परसेंट का मतलब 1 by 4 तो डेड़ सो आधा हो गया उसका भी आधा 75 तो एक ही income हो जाएगी नहीं तीन सो पिचत्तर अच्छा बी की income कितने percent बढ़ा ही है 40 परसेंट तो 10 परसेंट हो गया 50 तो 40 परसेंट हो जाएगा 200 तो बी की income हो गयी 700 तो combined change कितना हुआ तो A और B की पहले income थी 800 और अब हो गई 1075 तो increase हो गया 275 का कितने पर कितने पर increase हमेशा पुराने पर देखा जाता है old पर तो divided by 800 into में 100 तो 2 0 से 2 0 cancel out हो गये 8 3 0 24 और 35 तो 8.32 point बचा कितना हमारे पास 30 30 तो फिर 8 24 तो 34.3 something एक ही option है 34.something में तो हमारा C हो गया बात clear है सफी को अब आते हम दूसरे तरीके पर अभी हमने जो topic नहीं पड़ा है यहाँ पर उसका application होने वाला है लेकिन आप जितना इसे समझेंगे तो जब हम इस topic को start करेंगे that is mixture and allegation तब आप इसको और बहतर तरीके से समझ पाओगे यहाँ पर हम जो rule लगाने वाले है that is allegation allegation का rule क्या कहता है allegation का rule यह कहता है कि अगर आप मुझे दो चीज दे दो कोई भी दो चीज आपने दे दी आपने मुझे पताया कि इन दोनों को इस ratio में mix करना है यह ratio है इस ratio में दो चीजों को mix करना है इस पर कुछ percent का change हुआ इस पर कुछ percent का change हुआ तो बीच में जो भी चीज आती है allegation का rule लगाने के बाद वो x और y के बीच में आती है और वो net change होता है कि कुल मिलाकर कितना percent change हुआ है इन दोनों को इन दोनों के उपर इन दोनों के मिश्रण के कह लीजे वो word ज़ादा व अवाल में देखो मैं पूछू आपसे बताओ क्या आप मुझे a और b का ratio बता सकते हो तो आपको कि बिल्कुल a 40 percent का मतलब 2 by 5 तो यह 5 है तो यह 3 हो गया ठीक है दूसरा a में कितने percent का change हुआ है तो a 25 परतिशत से बढ़ गया है b 40 percent से बढ़ गया है तो मैं यह बता सकता यह निकालने के दो तरीके होते है एक होता है 25 इंटू में 3 plus 40 इंटू में 5 divided by 3 plus 5 ठीक है यह हो गया हमारा normal तरीका एक mentos तरीका होता है ठीक है जो थोड़ा सा कभी better हो जाता है और कभी इसके बराबर भी रह जाता है that is weighted average ठीक है मतलब इन दौनों का difference कितना है 15 वो कितनों में बटेगा 5 plus 38 में बटेगा तो यानि यह एक ratio की value आ गई अब हम हमेशा क्या करेंगे यह चोटी वाली value होती है उसके opposite ratio को उठा लेंगे क्यों क्यों हमें पता है कि x जो भी value होगी पकी बात है 25 से बड़ी होगी और कितनी बड़ी होगी जितना इस 5 ratio की value होगी तो 5 ratio की value आगे कितना 75 by 8 so 8 9 जा 72 9 point something आएगा ठीक है यानि कि x की value हो जाएगी 25 plus 9 point something तो 25 और 9 कितना होता है 34 तो 34 point something एक ही option था यह आ गया अगर दो option होते तो हम यहाँ पर इसे exact लेके चलते अगर दो option होते 34 point 38 एक होता 34 point 19 या कुछ और तो हम थोड़ा सा आगे solve कर लेते logic जो बच्चे पीछे बैठे हैं उनको भी clear है न ऐसा तो नहीं आगे वालों को clear रेके वर चलिए पुराना जोक हो गया कोई बात नहीं है असते रहिए मुस्कुराते रहिए पढ़ते रहिए अगला सवाल सवाल को समझे में पूछा गया सवाल है मैं फिर से दोहरा आ रहा हूं जो भी यह यह मैं बार बार एकी चीज इसलिए repeat करता हूं क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि समय के साथ-साथ हमारे साथ बाकी स्ट्वेंट्स जुड़ते जाते हैं तो कई स्ट्वेंट्स कि यह पहली क्लास भी हो सकती है ठीक है तो अगर आपका answer given time में नहीं आता है आप video को pause करेंगे सवाल को try करते रहेंगे सवाल कह रहा है an employee gets two successive increments in his salary as a result of which his salary becomes 2.5 times the initial salary तो अगर उस आदमी की पहले तंखा एक थी तो अब 2.5 हो जाती है 100 थी तो 200 हो जाती है 1000 थी तो 25 हो जाती है धाई गुना हो जाती है दो successive increase मिलते हैं उसे salary में तो बताइए what was his first percentage increment if the second percentage increment was four times as high as the first तो अब चीजों को समझते वे चलें क्योंकि मैं ये आशाक कर रहा हूँ कि आपने percentage वो सारा पढ़ लिया जो मैंने पढ़ा है तो examiner आगे क्या क्या चेंज कर सकता है सवाल को और बहतर कैसे बना सकता है उस बात को समझ पाएंगे जब मैं कहूंगा तो ठीक है अब देखो अब मैं माल लेता हूं कि पहले salary आप अगर x को मानो यहां पर चाहे मत मानो कोई फरक नहीं पड़ेगा क्यों देखो मैंने माना कि पहले हमारी salary x को छोड़ो मैं a ले लेता हूं क्योंकि अभी मैं x को आगे use करने वाला हूं मैं माल लेता हूं starting में मेरी salary 1a या a थी तो मेरी salary जब x percent बढ़ेगी तो मेरी salary हो जाएगी 100 plus x upon 100 आप इस बात को समझ पा रहे हो अगर मेरी salary 10 percent बढ़ेगी तो 100 plus 10 upon 100 110 बटा 100 ही करते हैं अब यह हो गया पहला increment तो जो दूसरा increment होगा वो इससे 4 गुना अधी क्यों होगा sorry मैं word को correct करता हूँ जो दूसरा increment होगा वो इसका 4 गुना होगा अब यही थी वो important बात जो मैं आपको समझाना चाहरा था जो मैंने अपने दिमाग में रखी थी क्या कि अभी यहाँ पर आए 4 times as high as आगे आने वाला है 4 times more चार गुना अधिक चार गुना अधिक का मतलब 1 ratio 5 अगर यह x है तो वह 5x होगा यह कई बार examiner use कर चुका है चाहे वो time and work हो चाहे profit loss हो वहाँ पर 4 times और 4 times more चार गुना और चार गुना अधिक यह गलती हो जाती है इससे बच के रहना है मैं कितनी बार भी बता हूँ फिर भी student से गलती होगी बट आपको बचना है ठीक है तो यहाँ पर आ जाएगा भी 4x upon 100 and this is equal to 2.5 times of a तो यह a जो है यहाँ से इस a से कट जाएगा तब 1 और 2.5 भी मान सकते हो आगे कटना ही कटना है रेशियो आने वाला है अब यहाँ पर एक बात आप note डालके लिखेंगे कि हमें options का इस्तमाल कब करना चाहिए बहुत important है बहुत सारी strengths जिनको एक एक साल भी हो जाता है न तयारी करते हैं वो decide नहीं कर पाते हैं कि हमें options से कब जाना चाहिए मैं आपको सीधे तीन steps बता तो यह तीन rule बता तो इसके अलावाद चौथया rule है नहीं आपका rule पहले ही बना हुआ चाहिए आपको पहले decided रहना चाहिए कि इस case में यह मेरा plan of action रहने वाला है काफी सारे ऐसे सवाल है जो option से किये जा सकते हैं लेकिन वहाँ पर जब वो सवाल कई बार आ चुका है न तो वहाँ पर option से जाने में ज्यादा time लगता है in comparison to basic से जाने में या जो भी उसका तरीक सबसे पहला reason रहता है जब हम option से जा रहे होते है that is quadratic equation जब भी सवाल में मुझे quadratic equation बनते हुए दिखती है मैं try करता हूँ कि मैं option से चले जाओ क्यों तो यहाँ पर quadratic बन जाएगी देखो x into max x square बनेगा ही बनेगा तो हम चलेगे यहाँ पर कैसे option से लेकिन यहाँ पर एक catch है चोटा सा या देखो अगर केवल मैं कहूं कि x square बराबर 36 तो यहाँ पर हम नहीं बचेंगे यहाँ पर तो मैं ऐसे solve कर जाओंगा x बराबर 6 यह plus minus 6 कहलो लेकिन जब भूझ जाएगा x square plus 6x इस तरह की quantity equation यहाँ पर star mark करके नीचे लिख भी लेंगे कि इस तरह की quantity equation में हम option स से जाते हैं ऐसी equation में जहाँ x square बराबर 36 हो वहाँ पर हम solve कर जाते हैं done है तो यहाँ पर आप देखोगे जब यहाँ पर 100 को बाहर भी ले लोगे तो 100 प्लस x इंटू में 100 प्लस 4x होगा तो एक बार x 100 से multiply होगा तो तुरंत मुझे x मिल गया ना x जहाँ पर मुझे दिख यानि यह x square प्लस something x वाली form बन गई तो मैं यहाँ पर option से जाना prefer करता हूँ second कुछ ना समझ में आए मैं क्या करूँ ठीक है कुछ ना समझ में आए मैं क्या करूँ और तीसरा reason रहता है calculation जहाँ पर calculation बहुत ज्यादा होती है वहाँ पर हम कोशिश करते हैं कि option के unit digit से काम बन जाए या फिर factor apply करके काम बन जाए मैं आगे आपको यह चीज़ें बताते रहूँगा class में या फिर जब हम practice कर रहूँगे तब यह तीन चीज़ें हैं यह हमारा standard operating procedure रहता है अब यहां पर कौन सा case बन रहा है तो यहां पर quality question वाला case बन रहा है तो मैं इसे avoid करूँगा मैं यहां पर option से जाना चाहूँगा कि X की value put करके देख लेते हैं X की value put करके देख लेते हैं हमने कहा कि 25 हो सकता है यहां पर आप 25 put करके देखो यह ratio कितना आ जाना चाहिए हमारा यह 1 यहाँ पर जाएका तो यह आ जाएका 25 upon 1 decimal हटाओ 0 तो यह आ गया अपना 5 से गया यह 5 times और यह 5 by 2 5 by 2 यह 2.5 एक ही बात है ठीक अगर आप यह 25 put करोगे तो कितना हो गया 125 divided by 100 into में 25 चौका 100 100 और 100 200 और 200 divided by 100 यह 2 हो गया और यह कितना आ गया this is equal to 5 by 4 यानि कि 5 by 2 clear है तो 5 by 2 यह यह LHS बराबर RHS हो गया तो A is the correct answer यहाँ पर पक्का satisfy फिर करेगा नहीं क्यों कि हमारा एक ही option तो correct होगा clear है तो A will be the correct answer दूसरा अगर आपको सवाल पढ़ते ही समझ में आ जाता कि यहाँ पर quantity की question बन रही है तो आप ऐसे check कर सकते थे गलती क्या नहीं करने उसको समझे एक है हमारा 25 तो दूसरा है हमारा 100 तो X plus Y plus XY upon 100 तो X plus Y plus XY upon 100 तो यहाँ पर 100 से 100 चले गया यह कितना आ गया अगर यहाँ तो 1.5 आगा क्योंकि 150 परसेंट है तो 150 परसेंट का मतला 1.5 तो क्या यह गलत है तो answer is no यह मैं तब बता रहूं अगर कोई इस तरीके से गया होता तो हो सकता है वो सोचता कि यह गलत है लेकिन गलत नहीं है यह 150 परसेंट इंक्रीज है सक्सेसिव वाले फर्मूले से हमें क्या मिलता है प्रतीशत बतला परसेंटेज चेंज तो अगर 150 परसेंट इंक्रीज हुआ है तो इसका मतलब 250 परसेंट हो गया है 100 परसेंट तो वो खुद है तो 2.5 टाइम्स हो गया तो सवाल बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा है ठीक है चलिए अच्छे सवालों पर हम समय इन्वेस्ट अवश्य करेंगे मेरे हिसाब से आप इस सवाल को कर चुके होंगे अगर आपने परसेंटेज के सारे शेशन देखें है तो कुछ नहीं है आपर क्या कह रहा है 16 to by 3% का इंक्रीज हो गया है रेडियस में ठीक है तो पूछर सर्फेस एरिया में चेंज बता दो तो यहाँ पर क्या है आपको स्फियर का फर्मला अगर सर्फेस एरिया का नहीं भी आता है अगर आपको नहीं भी आता है तो आपको हमने क्या बाट डिस्कस करी थी वैसे आना चाहिए प्योंकि जब स्लेबस कंप्लीट करके जाओगे उस समय पे तो आपको पता होगा कि 4 पाई आर स्कॉयर ठीक है तो 4 पाई जो है वो तो कॉंस्टेंट रहता है बदल रहा है रेडियस तो इसलिए हम केवल रेडियस को देख रहे होते है फर्मला नहीं भी पता होता है तो काम चल जाता है अब यहाँ पर वो हमसे पूछ क्या रहा है उसमें आप परसंटेंटेंट चेंज बता दीजे क्रेक्ट्टो वन डेसिमल प्लेस किसमें सर्फेस एरिया में तो 16 टू बाई 3 का मतलब होता है 1 बाई 6 तो रेडियस का एस्कवाईर मतलब अर इंटू में आर तो एक ब़र रेडियस छे से साथ हो गया तो कितना हो गया 36 से 49 कितना percentage change हो रहा है कितना increase हो गया 13 का कितने पर 36 पर तो 100 पर कितना 4 से गया 25 बार 4 से गया 9 बार तो 13, 55 तेरा दूनी 26 26 और 6, 32 तो 325 डिवाइड बाइड 9, 3, 27, 55 तो 9, 6, 54 36 point something एक यह option है खतम जादा समय नहीं लगाना है यह तो हो गई हमारी पहला तरीका क्या दूसरा तरीका बन सकता है क्या तो बिल्कुल बन सकता है कौन सा? सक्सेसिव वाला हमने यह बार डिसकस करी थी कि सक्सेसिव वाला तरीका हम तब लगाते हैं जब वो डेसिमल में दिया हो या फ्रेक्शन में दिया हो और खासकर जब ऐसी फ्रेक्शन दे दे जिसका हमें ऐसी परसेंटेज दे जिसका परसेंटेज हमें याद होता है तो वहाँ पर तो हम इसी को यूज कर रहे होते हैं Otherwise, फिर भी कोई कहेगा, नहीं सर, मैं तो वैसी जाना चाता हूँ, तो चले जाओ, 16.23, यानि 16.6666, roughly 16.7 होगा, 16.7 होगा, इन दौनों को जोड़ दो के तो कितना 32, 33.4 हो गया, x plus y plus, xy upon 100, तो अब यहाँ पर इस बात को सोचो, हमने बाद discuss करी थी, कि इसको छोड़ देना, eliminate कर सकते हो, तो 16 का square कितना हो जागा, 256, तो यह 2.56, हमें पता है, जो भी मेरा answer आएगा, उससे थोड़ा अधिक ही होगा, actual answer, तो यह कितना आ गया, 35.96, अब देखो, 35.96 से अधिक option कौन सा है, एक ही option है, यहाँ पर यह, लेकिन doubt create हो जाता, अगर एक option 36.3 भी हो जाता, ठी fraction में, यह decimal में देता है, तो हम definitely इसको prefer करते हैं, क्या इससे correct answer आजाएगा, बिल्कुल आजाएगा, बट approximate आएगा, इससे थोड़ा सा दिक हो सकता है, जब यहाँ पर वो random fraction देगा, तब यह वाला तरीका भी आपके लिए helpful होगा, ठीक है, 3%, 5%, 7, 9, 11, तो आप यहाँ से भ करते रहिए, अगला सवाल हो गया होगा, ठीक है, देखिए, क्या कह रहा है, रिया is spent 66, 2 by 3% of our income, if our income increases by 16% and savings increases by 17%, तो percentage change expenditure पर बता दो, कैसे करते थे, income बराबर expenditure plus savings, expenditure और saving में हम क्या लगा देते थे, allegation, तो वो कह रहा है, रिया जो है, वो खर्च करती है, 66, 2 by 3% of our income, इससे हमें क्या पता चलता है, तो कई students कहें कि रिया बहुत खर्चा करती है, यह पता चलता है, भाई, फोकस करो सवाल पर 66, 2 by 3% खर्च कर रही है, नहीं, दो तिहाई खर्च कर रही है, तो 3 अगर कमा रही है, तो 2 खर्च कर रही है, यह पता चलता है, तो मि इदर उदर ही, इपर income increases by 16%, तो यहाँ पर आदेगा 16, and saving increase by 17%, savings increase होगी 17 से, तो बताओ यहाँ कितना आदेगा, बड़े मैंसे छोट यह value छोटी है, तो इससे यह value और छोटी होगी, कितनी छोटी होगी, तो इतनी छोटी होगी, तो 15.5% is the correct answer, positive है, तो increase, अगर कभी भी यह value negative आती है, यह value negative आती है, मतलब उतना percent decrease, आसान था, बहुत आसान था, अगला सवाल, हाँ, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, इस सवाल को मैं सीधे discuss करवाऊंगा, जिनको भी try करना है, वो video को pause करके try करिएगा, ठीक है, इस सवाल से आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी, ठीक है, देखो क्या, सबसे पहले सवाल, सबसे पहले सवाल के बारे में बात चीत यह वाला जो सवाल है ना ऐसा सेम सवाल compound interest बनता आप यह मान लो कि compound interest का सवाल है और उसने उसे इस तरीके से convert कर दिया है basic बात यह है अब यहाँ पर और भी कुछ बाते हैं जो important है कई बार आपको लोग ऐसे सवाल को option से भी करवा देंगे लेकिन option से आपको तभी जाना है जब आपको कोई और option नहीं मिलना कोई और तरीका मिली नहीं रहा है solve करने का मैं आपको समझाता हूं कि option से किस तरीके से सवाल गलत होते है उसका reason logic आपको पूरा का पूरा यह सवाल देदे का बेहदी important सवाल है learning perspective से ठीक है आ जाईए देखर सवाल क्या कह रहा है the price of an article increases by 20% every year if the difference between the price of the article at the end of the third year and at the end of the fourth year is 324 रुपे what is the price of the article at the end of the second year यह compound interest में सवाल अगर यह बनता आप आगे compound interest भी पढ़ेंगे जो पढ़ चुके होंगे वो इसको तुरंत relate कर पाएंगे तो सवाल कैसे आता है कि rate of interest जो है वो 20% है चौथे साल का जो compound interest और तीसरे साल का जो compound interest है उसके भी sorry amount जो है क्योंकि यह कहरा है the difference between the price of the article तो amount after third year और amount after fourth year के बीच का जो अंतर है वो 324 रुपए है तो बताइए second year के end में amount क्या होगी यह उस तरह का सवाल होता अगर आपने नहीं पढ़ा ध्यान से देखो स्टार्टिंग में मैं मान लेता हूं कि कि असी वस्तू का price पी था तो एक साल के बाद कितना हो जाएगा six by five फी दूसरे साल के बाद six by five और फिर तीसरे साल के बाद और एक बार six by five और चौते साल के बाद six 6x5, तो सवाल कह रहा है, कि चौथे साल के बाद जो प्राइस होगा, और तीसरे साल के बाद जो प्राइस है, उसी का अंतर दिया हुआ है, ना, बात सही है, तो जब आप CIE पढ़ लोगे, आपको यह रिजल्ट सीधे याद रहेगा, कोई बड़ी बात नहीं है, कि आप इसम आपको क्या मिल जाएगा, तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, आप लिख के देख ले ना, हमारे पास यहाँ पर जगे कम है, इसलिए मैं स्टेप्स को इस तरीके से लिख दे रहा हूँ, और इसकी वैल्यू हमें कितनी दी हुई है, इसकी वैल्यू में 324 दी है, अब उसने पूछा, बताओ, दो साल के बाद मेरे पास कितना पैसा होगा, तो इसका मतलब यह है, कि वो मेरे से यह वाली वैल्यू पूछ रहा है, अब आती है, बहुत इंपोर्टेंट बात, ध्यान से सुनना, अगर 2x स्पीड कर रखिये, तो 1x कर लेना, परना यह सवाल आपका भी गलत होगा, यानि मेरा जो आंसर होगा, वो P into में 6 into में 6, divided by 5 into में 5 होगा, तो हम यह सोच लेते हैं, कई बार आपने देखा होगा, मैंने तो देखा YouTube में आपको तहीं बता रहा हूँ, पहले ऐसा सही हो जाता है, लेकिन आज कल examiner बहुत तेज हो जा रहा है, कि जो हमारा principle है, वो 5 into 5, 25 का multiple होगा, तो यह वाला part तो कट जाएगा, ठीक है, मदब 25 तो कट जाएगा, हमारा कोई भी option decimal में नहीं है, तो 5, 5, 25, 25 से 25 का कोई multiple होगा, तो यह कट जाएगा, तो यानि मेरा जो answer होगा, वो 6 into में 6, यानि 36 का multiple होगा, इसका multiple होगा, 36, और 36 को म इंटू में 4 तो मेरा option 9 से भी कटेगा और 4 से भी कटेगा और 4 का disability rule क्या है तो 4 का disability rule है सारे disability rule हम starting में discuss कर चुक है देखना class के बीच में कहीं पर इसलिए सारी classes देखो skip मत करो तो 4 मतलब आखरी के 2 digits 4 से कटेंगे यह कट रहा है नहीं कट रहा है यह कट रहा है यह कट रहा है बिल्कुल कट रहा है यह कट रहा है बिल्कुल कट रहा है अब 9 से कटना चाहिए यह digit sum 9 से कटेगा अब यह दोनों option तो गलत है क्योंकि यह 4 से नहीं answer यह था तो अब समझो कि हम option से अगर करते हम कुछ भी नहीं देखते हम कुछ भी नहीं देखते सीधे केवल यहाँ पर आते हैं और हम कहा देते option 36 से कटेगा लेकिन उसमें क्या गलती है उस बात को समझते हैं कल को ऐसा आ जाए एक सवाल ऐसा आ गया था CIE मैं इसलिए ऐसी बात में बता रहा हूँ कि यह option यह value ऐसी दी गई थी जो 25 से कट रही थी principle ठीक है तो answer 36 से कटने वाला correct था लेकिन यहाँ पर समझो अब examiner क्या कर रहा है देखें चलो इसे solve कर लेते हैं तो आप खुद समझ जाओग अगर क्या कर रहा है हमें क्या करना है अगर हमें यहाँ पर आपको P की value बताऊँ देखो यह 1 by 5 आ जागा न तो इसलिए 1 और नीचे 5 इस इगाल टो 324 इंटू में अब मैं P की value लिख रहा हूँ सीदे तो P की value लिखूँँगा तो यह सारा जो पार्ट है यह राइठ हैंड शाइड में shift हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 5 divided by 6 इंटू 6 इंटू 6 इंटू में 6 यही है नीचे 6 जो है वो 3 बार है नीचे जो 6 है वो हमारा 3 बार है ठीक है अब देखो अब उसने हमसे क्या बोला, उसने हमसे पूछा क्या है, उसने पूछा है, बताये principle into 6 by 5 into में 6 by 5 की value क्या है, अभी मैं कुछ touch नहीं कर रहा हूँ, अभी हमने क्या निकाल लिया, अभी हमने principle की value निकाल लिया, अभी हम ये मेरा answer होगा अब हम क्या सोच रहे थे हम ये सोच रहे थे कि इस five से ये five कट गया और ये six in two six six in two six कितना होता है 216 क्या 216 से कट रहा है नहीं कट रहा है तो इसका दिकत परेषानी कहां फसी अगर ये value 216 से कट रही होती तो ये कहना सही था कि मेरा answer 36 से कटेगा लेकिन यहाँ पर दिखका समस्या क्या हुई कि ये 6 से काटोगे तो 635 और 624 और फिर 6 से काटोगे तो ये 9 तो यानि कि और और भी अगर आप काटोगे 3 से गये 3 बार 3 से गये 2 तो जो principle था ना मेरे भाई समझो वो था 125 इंटू में 5 इंटू में 3 डिवाइड़ बाई 2 ये 2 दिक्कत दे रहा था ये मुद्दे की बात है बहुत important बात है लेकिन मैंने ये कहा कि 36 से कटेगा ये सोचके कि principle में denominator में कुछ भी नहीं मतलब denominator में 1 है समझ पाए बात को कि denominator में 1 है लेकिन यहाँ पर denominator में क्या था 2 तो जब वो 6 by 5, 6 by 5 से multiply हुआ तो ये जो 2 बच रहा था ये 3 को काट रहा था ये बात को अगर समझ पाए तो हाना बताईए ये मैंने इतनी सारी बात चीत ना मैं चाहता तो एक minute में बता के आगे बढ़ता लेकिन ये इसलिए बताए कि अगर option से आपके दिमाख में ये आया कि ये 36 से कटेगा तो ये बात को समझ ना examiner is P को कैसा भी दे सकता है बात समझ रहे हैं ना तो इसलिए ये गलती नहीं करनी है हाँ पर 2 आ गया तो basically हमारा option जो है वो 36 से नहीं ये 2 से गया 3 बार तो ये 18 से कट रहा होगा खूब सारी बात चीत होगी तो फिर exam में सवाल को करना कैसे है उस पर आज ओफ अटाक से सब कुछ साफ कर दिया सीधे हमने देखा यहाँ पर 3 साल का जो amount है 3 साल के बाद वो object जितने का हो जा रहा था और 4 साल में जितने का हो रहा था उसका अंतर 324 है तो जब आप CI वगरा पढ़ लोगे आप सीधे लिख पाऊगे 6 by 5, 6 by 5, 6 by 5 ये वाला तो common आ जाएगा और bracket में क्या जाएगा 6 by 5 minus 1 तो 1 by 5 आ जाएगा ठीक है इसकी value कितनी दिया है? 324 दिया यहां तक आ गए उसने पूछा क्या है? ये पूछा है ना तो principle को क्यों मैं निकाल लूँगा? उसने तो यही पूछा है दो साल के बाद वो object कितने क्यों रही थी? तो इसकी value निकालो इसको touch मत करो बाकी सब वाले part को right में ले जाएगे केवल इतना ही करना है common sense लगा देना है तो कितना हो गया? 635 तीस और 64 इंटू मैं 25 sorry 54 इंटू मैं 25 तो 54 इंटू 25 कितना हो गया? 25 चौका 100 25 पंजे 100 25 और 10 135 तो 135 0 यहनि option number A is the correct answer समझ पाए? अगर यह सवाल का जो भी हमने discussion किया वो आपको अच्छा लगाओ तो तुरंत अभी वीडियो को लाइक कर दो वीडियो को रोग के ठीक है? समझ पाए? तो option से सवाल करना कभी कभी बड़ा खतरनाक हो सकता है आपको एक clear होना चाहिए कि हम option से कब जाएंगे? अंधा दुक्कार नहीं माड़ना है अब देखो कितना आसान भड़िया सुन्दर सवाल है इसे वही कर पाएगा जो language को समझेगा अगर आप यह सोच रहे हो कि हम केवल रटे रटाए टाइप कर जाएंगे एक्जाम में बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा तो मेरे भाई मैं आपको पहले ही बता दूँ कि आप गलत सोच रहे हैं ठीक है? दिमाग लगाना पड़ेगा आज रहे है सवाल जैसे कह रहे है वैसे करते चलो कि बहुत आसान है जैसे कहा है रहे है जो पैटरल का प्राइस है वो 5% बढ़ गया है ठीक है बिफोर दा हाइक दा प्राइस प्राइस वासटी टू रूपीज पर लीटर अ मैं ट्रेवल स्थी जेरो फाइव किलोमेटर एवरी मन्त and his car gives a mileage of 15 km per litre what is the increase in the monthly expenditure to the nearest rupee तो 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 थोड़ी सी calculation होगी घबराना नहीं है on the man's travel due to the hike in the petrol price देखें अब देखो क्योंकि petrol का price 5% बढ़ा है इसका मतलब जो भी उसका खर्चा होता था न वो भी 5% ही बढ़ेगा तो हमें क्या बताना है हमें वो हाइक ही बताना है यानि जो उसका actual खर्चा है उसका सिर्फ 5% खतम खलास देखो तो भाई वो कितना किलोमेटर चलता है 3054 किलोमेटर चलता है और उसकी जो गाड़ी है वो mileage देती है 15 का यह मत पताने लगना कि कौन सी कार है कोई भी हो सकती है यानि उसका जो monthly expenditure है इतने लीटर का है और एक लीटर कितने का था 82 का था यह उसका पुराना खर्चा आ गया सिर्फ और सिर्फ इसका 5% यानि 1 by 20 निकाल था खलियर तो हमने काटा 2 से 10 बार और 2 से 41 टाइमस अब 15 से गया यह 2 टाइमस 15 से अब आगे जान commence 15 से गये 3 टाइमस अब 10 से कट भी नहीं रहा है अगर 2 कट भी ज्या अगर यहां पर 2 होता तो कट भी जाता तो भी हम नहीं काटते इधे क्या करते यहां पर 10 रहने देते multiply कर दीजे क्या नहीं करना है कि इस 41 को 40 मानने लग रहे हैं हो सकता है कि जल्दी हो जाए बट अगर option close होंगे तो दिक्कत हो जाएगी ज्यादा time नहीं लगेगा 203 cross 408 आ गया कितना 8243 divided by 10 824 रुपे is the correct answer नहीं आया एक second 203 into 4 4 ती है 12 होता है कैसे लिख दिया पता नहीं कोई बात नहीं है है ना 2, 3, 8 और यहां पर 3 तो 832 रुपे 832 रुपे is the correct answer correct है ना चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर अब इसे देखके कोई करपय है ना कहिएगा कि यह सवाल रेशियो का है अगर है भी यह को percentage, ratio, allegation यह तीनों basic है यह सब interlinked है तो अगर आपको रेशियो का लग भी रहा तो रेशियो हम बढ़ चुके हैं पूरा रेशियो अप्लोड किया जा चुका है तो होना चाहिए चलिए, discuss करते हैं देखो वो सकता है आप calculation में अटक रहे हो आप try करते हैं calculation से बाहर निकलने का एक ही तरीका है आप simplify करिए चीजों को फालतू मैं calculate हर चीज को मत करिए जहां पर जो चीज common आ सकती है calculation करने, strong करने एक तो simplify करें, दूसरा table से हाथ करें बस, plus minus आना चाहिए जैसे कह रहा है, वैसे करते हैं चलो बस 11 by 5 of a number is 22% 11 by 5 of a number a is 22% of b तो मुझे यहां से a और b का relation मिल जाएगा 11 से गया यह 2 बार और 2 से गया यह 50 बार और 5 से गया यह 10 बार मैं आगे कुछ नहीं कर रहा, मुझे यहां से यह पता सल गया है कि a बराबर 1 by 10 b या 10 a बराबर b आगे कह रहा है, the number b is equal to 2.5% of third number c तो यानि वो कह रहा है b बराबर है 2.5% point को हटा के मैं नीचे 0 लगा देता हूँ of c आगे कह रहा है, if the value of c is 500, then मुझे a और b दौनों की value निकालने, फिर उसका कुछ percentage निकालना है तो मैं c की जगे यहां पर डिलिक देता हूँ पचपन सो अब सबसे पहले b की value जितनी simplify form में आप निकाल सकते हैं उसको निकाल लिए तो 25 से गया यह कितनी बार 40 बार 0 से गया यह 0 ठीक है 2 से गया यह 2 बार और 2 से गया यह आपका 5 बार ठीक है मतब 0 को मैं ऐसे काटता हूँ 55 इंटू में 10 ठीक है तो 2 से गया यह 5 बार ऐसे इस 0 को काट देता हूँ में 5 बार तो यानि b की value कितनी आ गई तो 5 फाइजा 25 5 फाइजा 25 प्लस 2 275 बाइ 2 यह b की value आ गई तो इसका मतलब a की value क्या हो जाएगी बस इसको 10 से divide कर दो तो a is equal to 275 divided by 20 अब बिल्कुल भी हाथ मत लगा हो क्यों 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 कि यहां पर हम 275 बाइ 2 को कॉमन ले लें काटा पिटी नहीं कर रहे जैन तर सम अफ 80% of a तो 80% of a यानि की 8 by 10 a प्लस 4 upon 10 40% of b सही है क्या common लिया जा सकता है तो 4 by 10 को common ले लेते हैं तो यह आ गया 4 by 10 तो bracket में क्या बच जाएगा आपका bracket में बच जाएगा आपका 2 a प्लस b अब बस 275 बटा 2 को common ले लो तो यहाँ पर आ गया मतलब a और b है न यह तो यहाँ पर आ गया 275 वरना आप अपने इसाब से जैसे calculation करते हैं वैसे कर लो ठीक है तो यहाँ पर बचा कितना यह बच गया आपका 1 by 10 तो a की जगे आजाएगा 1 by 10 और b की जगे आजाएगा 1 ठीक है बस इसको solve कर देंगे तो यह कितना आ गया यह आगया आपका 1 by 5 यह पूरा आ गया 6 by 5 ठीक है कुछ काटा पीटी nearest कह रहा है न ठीक है तो nearest कह रहा है तो 2 से कटा यह 2 बार और 5 से गया यह कितनी बार 5525 और 5525 ठीक है तो यह हो गया आपका 6 दूनी 12 अच्छा 5 से और कट रहा है 5 से गया 11 बार और 2 यह तो पूरा आ गया exact आ गया exact यह आ रहा है 66 ठीक है कोई यहाँ पर correct to one decimal place नहीं था 66 आ गया main बात क्या थी main बात थी यहाँ पर simplify करने की value देखो कितनी गंदी आ रही है तो हम ऐसा लग सकता है कि मैं कहीं न कहीं गलती कर रहा हूँ ठीक है पर विश्वास के साथ आगे बढ़ते आना है सही कर रहे हैं तो सही कर रहे हैं इस type के सवाल अब आ रहे हैं कि हमें खुद ही लगे कि हम कहीं पर गलती से मिश्टेक कर रहे हैं अगला सवाल यह आसान है पिछला सवाल सही था सवाल कह रहे हैं अब परसंस सेलरी वस डिक्रीज वाई 50% अब सबसीक्वेंटली इंक्रीज वाई 50% अब देन अगें इंक्रीज वाई 100% तो आप इसे दो तरीके से कर सकते हैं या तो आप इसे रेशियो से कर जाओ कि 50% का मतलब होता है 1 बाई 2 तो 2 से एक बार 1 हो गई और एक बार 2 से 3 हो गई और 100% इंक्रीज मतलब 1 से 2 तो 2 से ये 2 कट गया हमने ये बाद डिसकस करी थी काटाप पीटी कर सकते हो यानि सेलरी जो है वो 2 से 3 हो गई तो कितना इंक्रीज होगी 50% अधरवाइस आप ऐसे भी कर सकते थे कि यहाँपर पहले माईनस 50 है फिर प्लस 50 है फिर प्लस में 100 है च्छई आपकी है तो यहाँपर क्या होगा एकस प्लस वाई तो कटी जाएगगा हमेश्य एकस इसक्वाइर वहंडेड आता है यहाँपर लस तो यह हो जाएगा आपका माइनस का 25 यहाँ पर अगर आप अपलाई करते तो कितना आ जाता x प्लस y 75 माइनस x y अपॉन 100 चोईस आपकी है दौनों जगे से 50% आएगा यहाँ positive आ रहा है यानि 50% gain 50% gain एक option दे सकता था 50% loss स्टार्टिंग में और यह वाला option आखरी में ठीक है चलिए अगला सवाल अब देखे फिर profit loss आ गया अब आप कह सकते सर profit loss नहीं पढ़ाया है profit loss percentage unitary method लग रहा है basically आपको यहाँ पर बस इतना पता हो नची कि profit का मतलब फायदा है और loss का मतलब नुकसान है अराम से हो जाएगा जो try कर रहे हैं वो try कर सकते हैं आप यहाँ देखिए देखो मैंने आपको एक चीज बताई है हमेशा आप अपने rules same रखिएगा ऐसा नहीं कि कभी हम कोई चीज अपलाई कर रहे हैं कभी कोई चीज देखो यहाँ पर भी वैसे शुरुबात करते हैं 50% of the profit by selling tea at 9 rupee per cup when the cost of ingredients increased by 25% he started selling the tea at 10 rupee per cup what is his profit percentage now हुआ क्या? कि माल लो कि वो उसका जो ingredient थे वो जो भी उसका cost price था वो जितना भी खर्च करता था वो एक रुपए था 50% का मतलब क्या होता है 1 by 2 एक नहीं मालना पड़े गए हैं आपर हम माल लेते हैं 2 ठीक है कि वो 2 rupee में कुछ चीज कोई चाय तयार करता था और उसको 3 rupee का बेचता था कितने का percentage का profit हो गया 50% का profit हो गया basically हमें इस 3 की जो value दी हुई है वो 9 दी हुई है ठीक है क्योंकि जो selling price है वो 9 है तो यानि 3 ratio की value 9 हो गई तो 3 की value 9 है तो 1 की value कितनी 1 की value 3 यानि basically वो 6 rupee की चाय मतलब बनाता था ये 6 rupee की चाय उसको पड़ती थी जो वो 9 rupee में बेच देता था आगे क्या होता है when the cost of ingredient increased by 25% तो 6 से जो price है वो 6 into 5 by 4 हो गया मैंने इस बात की चिंता नहीं करी कि यार इसका जो 1 4th है वो कितना होगा 1.5 rupee होगा तो मैं 1.5 इसमें जोड़ू मत जोड़ू 25% बढ़ गया तो into में 125 बटा 100 हो गया आप 125 बटा 100 को क्या लिख सकते है 5 बटे 4 तो वो कह रहा है अब वो जो चाय है वो उसको 10 रुपए का बेच रहा है यानि कि अब वो इतने रुपए की चीज़ को इतने का बेच रहा है तो फाइदा नुक्सान बताओ exact value को निकालना आप सीधे इनका अनुपात ले लो इसको मत solve करो कि यह कितना है exact value मत निकालो 2 से गये 2 बार 2 से गये 3 बार 5 से गये 2 बार तो यह कितना आ गया 3 अनुपात यह 2 वहाँ चले गया 4 यानि मैं कह सकता हूं कि CP और SP का जो ratio आ गया वो 3 अनुपात 4 आ गया यनि 3 रुपए की चाय चाय में बेची जा रही है तो 33 सही एक बटा 3 प्रतिशत का लाव हो जाएगा option C is the correct answer बात क्लियर है अब इस बात को और समझना अभी तो यह ऐसी value आ गई कि जो हमारी 3 से cut जा रही थी क्या कल को ऐसा आ सकता है कि भाई चाय को वो 19 रुपी पर कब बेच रहा है 19 by 3 तो 2 की value कितनी 19 by 3 in 2 में 2 आ जाता बाकी सारा process वैसे ही चलता ठीक है तो examiner ऐसी value देता जो 19 से cut जाती वो कहता अब वो 38 रुपे की बेच रहा है कि नहीं भी कटती तो percentage का जो profit है वो अलग आ जाता कोई tension वाली बात तो नहीं है न ठीक है बात को समझे basic is important examiner इसी तरीके से सवालों में थोड़ा थोड़ा change करते रहेगा करें करें in a factory of 400 employees the ratio of the number of male employees to the number to that of female employees is 5 ratio 3 there is 87.5 percent regular employees in the factory if 92 percent of male employees are regular employees then what is the percentage of regular female employees अब देखो यहां पढ़ना इस value को बिना use किये भी आप सवाल को कर सकते हैं हमें क्या चाहिए हम यहां allegation लगा रहे हैं हमें यह पता है कि male और female का जो ratio है company में वो 5 और 3 के ratio में है इस मैंसे 87.5% मतलब पूरे 100% मेंसे 87.5% regular employees हैं तो regular employees बन कैसे रहोंगे? male और female को मिलाने से तो वो कह रहा है कि इस मैंसे 92% male employee regular है तो जो female होंगी वो definitely 87.5% से कुछ कम होंगी और इनको 5 और 3 के ratio में मिलाने पर मुझे यह प्राप्त हो रहा होगा ठीक है अब आप देख लो 87.5 से कम सभी option है accept this तो solve कर लेते हैं बड़े मैंसे छोटा माइनस करो कितना गया? धाई और 2 धाई और 2, 4 तो 3 ratio की value 4 है तो 1 की value डेड हो गई एक की value डेड तो 5 की value साड़े साथ होगी इससे यह value छोटी है तो इससे यह value छोटी होगी कितनी? कितनी? तो यहनि 87.5 minus 7.5 यहनि 80% is the correct correct है कौन सा option? option number A is the correct ठीक है? आसान था यह सवाल भी बहुत आसान है इसमें हम एक छोटी सी चीज को discuss करेंगे तो तो सवाल क्या कह रहा है? अब सवाल क्या कह रहा है? अब सवाल भी इस सवाल डिसकस किया भी था बाइवाट परसेंटेज करेंगे तो डेसिमल प्लेश शुड इस हैट भी इंक्रीश फो देट $ इरिया का फॉर्मولा क्या है? तो आपको किसी भी ट्रियंगल के एरिया को आफ इंटू में बेस ईंटू में हight से निकाल सकते है तो क्या एरिया हाफ मनला ए एरिया में जो चेंज है उसमें Half का कोई योगधान है? नहीं में योगदान होता है base और height का क्योंकि जब base और height change होंगे तो half तो तब भी half ही रहेगा जब base और height आप change कर दोगे formula तो यही रहेगा तो constant term से कोई change नहीं पड़ता है ठीक है अब तो base into height बराबर area हो गया तो 40% जो है increase हुआ है उसके base में तो base में 40% 40% का मतलब 2 by 5 तो base 5 से कितना हो गया 7 हो गया और height मुझे नहीं पता कितने से कितने हुई लेकिन जो area है वो 60% से बढ़ गया है तो 60% का मतलब मैं लिख देता हूँ 10 से 16 अब भाई 60% का मतलब 3 by 5 होता है तो 5 से 8 नहीं तो अगर तुरंत नहीं क्लिक कर रहा है तो 1016 कर दो वो तो कटी जाएगा fraction लिखना कोई बड़ी बात नहीं है ठीक है done अब बात आती है इसके आगे की अब दो किसमें कुछ भी नहीं है कोई इसके लिए trick वगेरा मत समझो सीधे यह समझो कि यहाँ पर है हमारा 7 by 5 7 by 5 7 by 5 को किस से multiply करें कि हमारा क्या आजाए 8 by 5 बस इस चीज को याद रखो कि आप किसको पहले लिख रहे हो new upon old तो यह new upon old मेरे पास आ जाएगा तो यह 5 से 5 cancel out हो गया यहाँ पर है 7 आ गया तो मैं समझ गया यह 8 by 7 हो जाएगा यहाँ 8 यहाँ 7 खतम यानि कि हमें जो height है वो 7 से 8 करनी है कोई trick समझने की आविश्यक्तर नहीं है 7 से 8 मतलब कि 1 का increase कितने पर 7 पर तो 1 by 7 कितना होता है 14 सही 2 बटा 7 तो 14 point something answer होगा खतम ऐसे 14.28% होता है अप्रॉक्स ठीक है वो से हमने already discuss किया हुआ है अब मुझे क्या लगता है न एक सवाल examiner बहुत जल्दी डालने वाला है वो सवाल बिल्कुल ऐसा ही होगा समझना कैसे करेंगे लेकिन एक student उसे देखके घबराने वाला है वो कहेगा कि A into B into C into D is equal to X ठीक है अब वो कहेगा कि A जो है वो इतना percent increase हो गया B इतना increase हो गया C इतना हो गया और X इतना हो गया तो बताओ D पे percentage change कितना होगा तो आप समझ रहे हो हमें कैसे करना होगा अब मैं कहता हूँ एक कुछ percent बढ़ गया मतलब 7 by 5 हो गया यह माल लो 3 by 5 हो गया यह 25 by something हो गया let us suppose 27 कर देते हैं यहाँ पर बताओ क्या आएगा कि यहाँ पर आजा है 5 by 4 माल लो 5 by 4 का जाएगा 25% increase तो आप इसको निकाल लोगे ना इसको निकाल ले इसको निकाल ले जो भी आपकी इसकी value आगे इसका मतलब हम इसे अगर माल लो अभी मैं निकाल ले रहा हूँ माल लो इसकी value आ गई let us suppose 3 by 4 तो 3 by 4 आने का मतलब deeper कितना change करना है इसको कैसे पढ़ोगे तो अगर मैं 7 by 5 लिख रहा हूँ मतलब की 2 का increase 5 पर मैं 3 by 4 लिख रहा हूँ यानि एक की कमी कितने पर 4 पर 4 से value 3 हो रही है 5 से value 7 हो रही है 5 से value 3 हो रही है तो 4 से value 3 हो रही है यानि एक की कमी कितने पर 4 पर तो 100 पर कितना बात समझ में आ रही है आप इसे ऐसे लिखोगे A, B, C, फिर D पे change पता चलेगा net change मुझे यहां से यहां दिया हुआ है clear है तो यह आना चाहिए यह सवाल जब आएगा काफी student confused हो जाएंगे कि कैसे करें इस सवाल को आप ऐसे कर लोगे समझ देना वही बात है 5-7, 5-3 और 27-25 इसको multiply कर लोगे यहाँ multiply कर लोगे और फिर कर देंगे done चलिए तो यह हो गया अगला सवाल अब यह सवाल जो है हम एक ही तरीके से discuss करने वाले है last session में भी यह सवाल discuss किया था हर बार एक सवाल को हम डीटेल में discuss नहीं करने वाले पुराने sessions नहीं देखे हैं तो पहले उनको देखेंगे time pass इतना ही sufficient है ठीक है कैसे करते थे price जो है एक item का 20% से कम हो गया है जिस वज़े से एक आदमी जो है 2 kg अधिक खरीद पा रहे है 360 रुपए में original price बताईए अब 360 रुपए वो लेके जा रहा है क्योंकि price कम हुआ है तब उसके पास इसका 20% यानि इतने रुपए बचेंगे और इतने रुपए में अब 2 kg आइटम आता है यानि अभी जो है 1 kg इतने का मिलेगा तो अभी का price पूछता तो 36 answer होता जो कि यह दिया हुआ है कि मैं गलती कर जाओ लेकिन कहरा है पुराना price बताओ तो यह 20% कम होने के बाद है तो 20% कम मतलब होता है 1 by 5 तो 5 से 4 हो गया है यानि कि यह 4 ratio की value है 5 की बता देनी है खतम ठीक है तो 5 into में 2 10 हो गया और 4 9 जा 36 हो गया और 9 5 जा 45 हो गया option number A is the correct answer correct है अगला सवाल को पढ़कर हम जब तक चीजों को नहीं समझेंगे examiner हमें मूर्ख बनाता रहेगा ये उसका एक और जीता जाकता तो example नहीं है क्योंकि ये सवाल non living है तो एक आपके सामने मरा हुआ example है ठीक है निर्जीव और सोता हुआ करें देखो है एक worker जो है has an increase of 12.5% इन हर wages तो उसकी जो salary है उसके जो पर घंटे के charges है वो 12.5% से बढ़ गए है लेकिन 10% का कमी आ गई है उसके hours में जितने वो हर हफते काम करता था उसमें 10% की कमी आ गई है अब पता है आपको उसने यह सब हमें मूर्ख बनाने के लिए दिया हुआ है इस सब को बिना यूज किये हम answer निकाल सकते हैं क्यों? क्योंकि एक घंटे में मुझे जितने पैसे मिल रहे है इन्टू में जितने में घंटे काम कर रहा हूँ that is equal to क्या दे रहा है मतलब wages पर घंटे का पैसा इन्टू जितने घंटे काम कर रहा हूँ बराबर total पैसा बात सही है तो अगर आप मुझे इस पर change दोगे इस पर change दोगे तो मैं इस पर change बता सकता हूँ successive से नहीं तो डंडे वाले method से तो बस वो यही कह रहा है कि भाई इस पर change दे दिया इस पर change दे दिया इस पर पूछा है इस सब की जरूरत नहीं है इस वाली value की ध्यान से मेरी बात को समझना इसकी value की जरूरत पड़ती अगर वो मेरे से पूछता बताओ नई salary कितनी है नया उसको जो पैसा मिल रहा है अब कितना पैसा मिल रहा है तो मैं वहाँ पर use करता इस रुपे को into में this into मतलब fraction से multiply करते हैं ठीक है बात clear है लेकिन यहाँ पर उसने percentage change पूछा तो मैं यहाँ पर successive use कर जाओंगा इस सब का कोई use नहीं करने वाले तो साड़े बारा increase हो रहा है तो plus का साड़े बारा और 10 minus का तो x plus y कितना हो गया 2.5 फिर इन दोनों को multiply कर दो upon 100 कर दो 10 into में 2.5 sorry 12.5 divided by 100 तो 0 से 0 चले गया इस 0 से यह 1.25 हो जाएगा 2.5 minus 1.25 is 1.25 लेकिन आपर यह percentage में तो आप चाहे तो इसको avoid भी कर सकते हैं choice आपकी है 12.5 हमें पता है 1 by 8 होता है तो 8 से 9 और 10 परसेंट तो 10 से 9 यानि कि हमारी जो salary है यह पैसे हैं वो 80 से 81 हो रहे होंगे एक का increase 80 पर तो 100 पर कितना खतम 0 से 0 चले गया दो से गयी है 4 बार दो से गयी है आपका 5 बार तो 5 by 4 यह नि 1.25 तो option number एक correct है आप कैसे भी जा सकते हैं देखो मैं क्या कह रहा हूँ मैं आपको सिर्फ रह बता सकता हूँ कौन सा चुनना है वो exam में आपकी को देखना है जादर स्यादर प्रेक्टिस को आपके मन से आवाज आने लगेगी कि ऐसे जाओं या ऐसे कोई एक fix तरीका नहीं होता है ठीक है correct है अगला सवाल लेकि यह भी न एक तरीके से compound interest का ही सवाल है अब examiner क्या करने लगे है language को थोड़ा सा घुमाने लगया है हमें अटकाने के लिए ठीक है basic भी एक बार में discuss करों कि यहां तक हम कैसे पहुँचे देखिए आप बिल्कुल try करें वीडियो को पहुँच करके कोई दिक्कत नहीं है care the income of a company increases by x percent per year तो हर साल company की जो income है वो x percent से increase कर रही है if its income is 3125 000 in the year 2019 तो 2019 में उसकी income दे दी है और 2017 में उसकी income दे दी है तो आपको बताना है what is the value of x तो समझ रहे हो न कि एक दो तीन चार पाँच छे इंटू अगर x percent का increase हो रहा है तो इंटू 100 प्लस x upon 100 फिर से multiply करोगे 100 प्लस x upon 100 और इसकी value बराबर है किसके 3125 3125 000 के अब यानि मैं यह कह सकता हूँ कि 100 प्लस x upon 100 का square यह बराबर होगा किसके 3125 000 divided by 2 के पीछे 60 ठीक है तो अब इस बात को समझो यहाँ पर अब मैं यहाँ पर क्या x square मुझे दिख रहा है तो क्या मैं यहाँ पर quadratic equation देखके मैं यहाँ पर option उठाऊंगा आप यह कहलो कि हाँ ना दौन हो है ठीक है मुझे पता है कि इसका square यह है तो इसको मैं solve करता हूँ compound interest जैसे यह आप पढ़ लोगे ना आपको तुरंट लगे है यह तो ci कैसा वाल है यहाँ पर इसका square यह किसी का एक perfect square होगा मुझे बस वहाँ तक पहुंच रहा है क्योंकि इसको मैं ऐसे देखता हूँ कि अगर यहाँ पर x की value 10 होती तो पैसा 100 से 110 हो रहा है ठीक है यह पक्का किसी का perfect square है exam में आप यह पूरा ताम जाम नहीं करेंगे exam में आप सीधे देखोगे कि अच्छा इसको दो बार किसी एक fraction से एक भिन से multiply किया गया यह है वो fraction तो दो बार है तो square है तो मुझे यह वाली value मिल रही है तो इन दौनों का जो ratio है वो पक्का किसी एक fraction का perfect square होगा अब आप काट के देखिए काटे 25 से कट रहा है तो 25 से गया यह 8 बार 25, 68, 200 तो यह आगया 80 बार और 25 से 1000 जाता है 8 बार तो 8 यह 24 25 से 1000 जाता है 40 बार तो 4 यह बार है 120 तो वो गया और 120 के बाद 5 125 हो गया ठीक है 5 से गया यह 25 बार और 5 से गया यह 16 बार अब 25 बटा 16 किसका perfect square दिख रहा है 5 by 4 का दिख रहा है तो this is equal to 5 by 4 का square यानि कि हर एक साल यानि इसकी जो value है 5 by 4 आगी तो मतलब मैं ऐसे ऐसे पढ़ोगा कि मेरे रुपए जो है 4 से 5 हो जाते है एक साल में यानि एक का increase हो रहा है 5 पर तो 100 पर कितना यह आपको और clear होगा जब हम simple interest और compound interest पढ़ेंगे otherwise अभी भी अगर आपको बिलकुल चुनी सा भी doubt है तो आप इसे ऐसे solve कर लेना 100 प्लस x upon 100 इसकी value हमारे पास 5 by 4 आगी 4 से 25 बार चले गया 25 पंजे 125 तो x की value कितनी आगी 25 so 25 एक सेकेंड चलो अच्छा हुआ कि हमने solve कर लिया ठीक है क्योंकि 4 से 5 हुए है ना तो 1 by 4 होना था ना क्योंकि यह live नहीं है मैं बताके निकल जाता फिर आपके comment आते कि 25 आंसर अच्छा हुआ जो होता है अच्छे के लिए होता है x की value 25% 1 by 4 या नही 25% is the correct answer clear है चले आगे बढ़ते हैं तो end हो चुकी है slide यहाँ पर तो इसी के साथ हम आज के session को the end करेंगे आपको session कैसा लगा please comment करके बताएगा अगर आप यहाँ तक पहुँच चुके हो तो बताना live या recorded किस तरीके के आपको session चाहिए फिर मिलते नेक्स वीडियो में till then हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और मेहनत करते रहिए